Hello everyone, welcome to PharmaRocks YouTube channel. PharmaRocks के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में आपका स्वागत है। आज के VIDEO LECTURE में हम डिटेल में स्टडी करेंगे ह्यूमन ब्लड के बारे में। तो हम सीखने वाले हैं उसके COMPOSITION के बारे में, कौन से कंपोनेंट्स होते हैं अलग-अलग ह्यूमन ब्लड्स के बारे में वो सीखेंगे, blood cells की स्टडी करेंगे और जानेंगे कि क्या फंक्शन होता है ह्यूमन ब्लड का। तो मानव रुधिर की रचना किस तरह से होती है, COMPOSITION में क्या होता है और उसका कार्य वगैरह क्या होता है, वो सभी को हम डिटेल में समझेंगे ये VIDEO LECTURE के अंदर। तो expert LECTURE BY Amar sir, ASSISTANT PROFESSOR and FOUNDER of PHARMAROCKS. Thank you for being one lakh family of PharmaRocks. Updated रहिए फार्मा नॉलेज के साथ। एक्सेस करिए STUDY MATERIAL, TEST SERIES and VIDEO LECTURE on app PharmaRocks. तो अगर आपके पास एंड्रॉयड फ़ोन है तो डाउनलोड कर सकते हैं PHARMAROCKS का Android application Google Play Store पर से। एंड अगर आपके पास iPhone है तो ऐप स्टोर पर से भी उसको डाउनलोड कर सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मिल जाएगी। तो अब जो हमें डिटेल में समझना है that is a human blood. तो ह्यूमन ब्लड सबसे पहले क्या है तो वो समझिए। तो blood is the only liquid tissue in the body, कि जैसे अलग-अलग ऑर्गन्स, ऑर्गन सिस्टम जैसे टिश्यूज से बनते हैं, ऐसे जो ब्लड है हमारी लिक्विड कनेक्टिव टिश्यू कही जाती है। कि जैसे कि आप यहाँ पे समझो कि किसी भी ऑर्गन के फॉर्मेशन के अंदर सबसे पहले जो बेसिक फंक्शनल यूनिट जो होता है दैट इज़ ए सेल। फिर बहुत सारे सेल एक दूसरे के साथ कंबाइन होके बनाते हैं जो स्ट्रक्चर, इसको हम कहते हैं टिश्यू। फिर बहुत सारे टिश्यूज एक दूसरे के साथ कंबाइन होके रचना करती है किसी भी ऑर्गन की, और ये सब ऑर्गन्स कंबाइन होके तैयार करते हैं कोई ऑर्गन सिस्टम को, और ऑर्गन सिस्टम से पूरी हमारी बॉडी तैयार होती है। तो वैसे जो टिश्यू की जो बात आती है तो बहुत सारे ऐसे सेल कंबाइन होके टिश्यू बनाते हैं। वैसे ही जो लिक्विड टिश्यू तैयार होती है, तो लिक्विड टिश्यू यहाँ पे कैसे तैयार होती है, तो ब्लड के COMPOSITION के अंदर आपको पता है कि दो कंपोनेंट्स होते हैं, एक तो blood cells होते हैं उसके अंदर और दूसरा होता है फ्लूइड। तो जो blood cells होते हैं बहुत सारे, वो कंबाइन होके जो लिक्विड कनेक्टिव टिश्यू जो बनाते हैं दैट इज़ ए ब्लड. की हमारा जो ब्लड है वो एक टाइप की टिश्यू ही है कि जो बहुत सारे, अ, सेल कंबाइन होके बनाते हैं, और ये जो सेल जो हम कहे तो that are a blood cell. ये सेल कौन से है यहाँ पे, तो ये कहे जाएँगे अलग-अलग blood cells. तो बहुत सारे ब्लड सेल फिर फ्लूइड वगैरह कंबाइन होके जो टिश्यू बनती है और ये लिक्विड फॉर्म में है, इसके लिए इसको कहा जाता है liquid tissue of the body. And ये कनेक्ट करती है सभी ऑर्गन्स, ऑर्गन सिस्टम, सभी सेल तक पहुंचता है ब्लड, उसके कारण उसको लिक्विड कनेक्टिव टिश्यू कहा जाता है। तो, अ, consist of the cell and fragments, जैसे कि उसके अंदर दो कंपोनेंट जो हम कहते हैं कि एक तो है उसके अंदर सेल है कि जो एक कंटेंट कह सकते हैं कि सेल के अलग अलग फ्रैगमेंट्स है, कि सेल्स एंड सेल फ्रैगमेंट्स है उसके अंदर, कि जिसको ब्लड सेल कहा जाता है, और दूसरा component that is a plasma, कि एक सेल है और ये प्लाज्मा। तो सेल जो है वो हो गया आपका मेन कंटेंट, और ये सब सेल है वो प्लाज्मा के अंदर अच्छे से जो है वो मिक्सअप होते। तो ये ब्लड जो COMPOSITION पूरा तैयार होता है उसके अंदर एक liquid portion that is a plasma, कि जो हम कहते हैं कि लिक्विड इंटरसेल्यूलर मैट्रिक्स जिसको हम कहते हैं वो है आपका प्लाज्मा, और बाकी जो है वो ब्लड सेल्स है। तब कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट स्टेटिस्टिक्स जानते हैं ब्लड के बारे में कि जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है आपके लिए। तो एवरेज एडल्ट पर्सन के अंदर ब्लड वॉल्यूम कितना होता है, तो वो होता है अराउंड 4.5 से लेकर 5 लीटर जितना ब्लड वॉल्यूम होता है, और वो होता है total 8% of the body weight. फिर बात आती है कि उसकी विस्कोसिटी कितनी है, तो हमारा जो ब्लड है वो हैवी है, heavier and more viscous than water के। वाटर के कंपैरिजन में हम देखें तो वाटर की जो विस्कोसिटी है वो हम कंसीडर करते हैं 1, तो उसके कंपेयर में जो ब्लड है उसकी विस्कोसिटी आप देखो तो 4.5 से लेकर 5 सेंटीपॉइज जितनी विस्कोसिटी होती है हमारे ब्लड की। और एक और इम्पोर्टेंट है कि ब्लड की पीएच कितनी होती है, तो ब्लड की पीएच होती है अराउंड 7.4 पीएच। तो ये स्टेटिस्टिक्स याद रखिए। तो ये स्लाइड के अंदर जो इंपॉर्टेंट पिन पॉइंट है आपके लिए that is कि सबसे पहले तो लिक्विड कनेक्टिव टिश्यू वाला पॉइंट आपको याद रखना है, उसके दो फ्रैगमेंट्स की एक सेल है और दूसरा, अ, प्लाज्मा की जो इंटरसेल्यूलर मैट्रिक्स कहा जाता है लिक्विड। फिर वॉल्यूम आपको याद रखना है 4.5 से फाइव एम, अ, 5 लीटर जितना। फिर विस्कोसिटी याद रखिए कि काफ़ी ये इंपॉर्टेंट पिन पॉइंट है कि विस्कोसिटी 4.5 से लेकर 5.5 जितनी है, और पीएच जो है वो 7.4। अब ब्लड जो है उसको रिवर ऑफ लाइफ कहा जाता है, तो इसका रिवर ऑफ लाइफ क्यों कहा जाता है, तो उसका हम जस्टिफिकेशन देखें तो उसके अंदर रहे जो अलग-अलग सेल है कि तीन टाइप के सेल का मेन बना है हमारा ब्लड। तो एक है रेड ब्लड सेल की जिसको हम इरिथ्रोसाइट कहते हैं, यहाँ पे देखो ये रेड कलर के आप इरिथ्रोसाइट्स देख सकते हैं। फिर वाइट कलर के ल्यूकोसाइट्स की जिसको वाइट ब्लड सेल कहा जाता है डब्ल्यूबीसी, एंड तीसरे जो है प्लेटलेट्स की जिसको थ्रोम्बोसाइट्स कहा जाता है। तो ये तीन सेल से हमारा ब्लड का मेन COMPOSITION तैयार होता है कि जिसको कहा जाते हैं ब्लड सेल्स कहते हैं हम। तो ये ब्लड सेल्स और जो पूरा ब्लड है वो हमारे सभी ऑर्गन और ऑर्गन सिस्टम की ओर पहुंचता है और वो अपने साथ ऑक्सीजन को भी कैरी करता है, न्यूट्रिएंट्स को भी कैरी करता है, हार्मोन से। इसी के कारण उसको रिवर ऑफ लाइफ कहा जाता है कि जो हमारे सेल्स है बॉडी के सभी कि जो हमारे स्ट्रक्चर एंड फंक्शनल यूनिट है कि जिनको प्रॉपर ब्लड सप्लाई की ज़रूरत रहती है, ऑक्सीजन की जो डिमांड होती है वो पूरी करने का काम करता है, जिसके कारण ह्यूमन ब्लड को कहा जाता है रिवर ऑफ लाइफ। अब उसके अंदर देखिए कि जो लिक्विड पोर्शन है उसको हम कहते हैं plasma and blood cholesterol level जो हम देखें नॉर्मल तो दैट इज़ 150 से लेकर 250 मिलीग्राम पर 100 एम एल। तो ये था कुछ important introduction about the blood के ब्लड के बारे में आपने जाना कि उसको रिवर ऑफ लाइफ कहा जाता है। फिर उसके अंदर तीन टाइप के मेन सेल कंपोनेंट्स इंक्लूड हो जाते हैं कि एक आरबीसी है, एक डब्ल्यूबीसी है एंड तीसरे प्लेटलेट्स है। तीनों के अल्टरनेटिव नाम भी आपने समझ लिए कि रेड ब्लड सेल को इरिथ्रोसाइट्स कहा जाता है, डब्ल्यूबीसी को ल्यूकोसाइट एंड प्लेटलेट्स को हम कहते हैं थ्रोम्बोसाइट्स। तो अब ब्लड के फंक्शंस जानना जरूरी है कि जो रिवर ऑफ लाइफ जो हमने ब्लड को कहा कि ब्लड जो है हमारा रिवर ऑफ लाइफ कहा जाता है, तो रिवर ऑफ लाइफ इसलिए कि उसके फंक्शन आप यहाँ पे देखोगे तो आपको पता चलेगा। तो सबसे पहले उसका काम है ट्रांसपोर्टेशन का। तो कौन सी चीज़ों को ट्रांसपोर्ट करता है ट्रांसपोर्टिंग का काम, तो दैट इज़ ऑक्सीजन सबसे पहले, उसके बाद अलग-अलग nutrients to the lungs, tissue, body cells, organ and organ system. तो हमें पता है कि जब हमने कार्डियोवास्कुलर सिस्टम सीखा था तो कार्डियोवास्कुलर सिस्टम के कंपोजिशन में हमने देखा था कि वो तीन चीज़ों का बना है। पहला तो हमारा ये हार्ट, फिर ये जो पूरा जो आप नेटवर्क देख सकते हैं आर्टरीज एंड वेन का, मतलब कि वो, अ, ब्लड वेसल्स, एंड जो तीसरा जो हम कंपोनेंट देखें तो ब्लड वेसल हार्ट है, but third that is a blood, कि ब्लड के बिना ब्लड वेसल्स भी अच्छे से अपना काम नहीं कर पाएगी, बिकॉज उसके अंदर ब्लड फ्लो होगा तो ही वो अच्छे से अपना जो काम करेगी और सभी ऑर्गन और ऑर्गन सिस्टम तक ब्लड पहुंचाने का काम करेगी। तो ट्रांसपोर्टेशन में हमने देखा था कि कार्डियोवास्कुलर सिस्टम के फंक्शन में भी ये पॉइंट आया था कि कार्डियोवास्कुलर सिस्टम ट्रांसपोर्ट करती है ऑक्सीजन्स को, न्यूट्रिएंट्स को, सभी body cells, organ, organ system की ओर। तो ये पॉसिबल किसके थ्रू होता है, तो ब्लड के थ्रू, बिकॉज ब्लड के अंदर ही ये ऑक्सीजन मिक्स होता है, न्यूट्रिएंट्स भी उसी के अंदर डिजॉल्व होते हैं और ये सब सभी टिश्यूज़ की ओर पहुंचते हैं। बॉडी के सभी सेल की जो ऑक्सीजन की डिमांड होती है वो पूरी करने का काम करता है, उनको जो कोई न्यूट्रिशंस चाहिए वो भी पहुंचाएगा और उसी के थ्रू सभी ऑर्गन और ऑर्गन सिस्टम की ओर ब्लड पहुंचता है। तो ये हो गया उसका main first important function that is about the transporting. दूसरा फंक्शन हम देखें तो कई बार क्या होता है कि ब्लड वेसल्स ब्रेक होती है और उसके अंदर से ब्लड जो है वो बाहर निकल जाता है। तो ये क्या करता है हमारा ब्लड कि ब्लड क्लोट जो है वो फॉर्म करता है और वो प्रिवेंट करवाता है एक्सेसिव ब्लड लॉस की। कई बार वेसल्स ब्रेक होने के बाद उसमें से ब्लड बाहर आता है, बट कुछ समय के बाद ऑटोमेटिकली ब्लड बाहर आना बंद हो जाता है, मतलब कि ब्लड लॉस जो है वो प्रिवेंट होता है। तो it is possible due to this blood clotting. और इसमें भी हेल्प करते हैं blood cells, हेल्प करते हैं कि जो आगे आप सीखोगे कि जो प्लेटलेट्स होते हैं वो हेल्प करते हैं ब्लड क्लोटिंग के अंदर, कि जिससे प्रिवेंट होता है एक्सेस ब्लड लॉस। तो ये भी एक फंक्शन हुआ आपके ब्लड का ही। तीसरा फंक्शन देखें तो कैरी करता है cells and antibodies that fight against the infection. कि उसके पास जो डब्ल्यूबीसी है, जो हम कहते हैं वाइट ब्लड सेल, तो वाइट ब्लड सेल आपको प्रॉपर इम्यूनिटी प्रोवाइड करते हैं, इन्फेक्शन के सामने लड़ने के लिए रोग प्रतिकारक शक्ति देते हैं। तो ये भी एक फंक्शन होता है ब्लड का। फिर सर्कुलेट करता है हार्मोन्स को, कि जो अलग अलग ग्लैंड्स जो हार्मोन्स जो रिलीज़ करती है तो वो ब्लड स्ट्रीम के अंदर ही वो हार्मोन्स को रिलीज़ करती है और उसी के थ्रू आपको जो है वो अलग अलग हार्मोन्स की जो इफ़ेक्ट है हमारी बॉडी पर होती है। तो हार्मोन्स के सर्कुलेशन का काम भी ब्लड ही करता है। फिर बात आती है कि कोई डिसीज़ होती है आपको, तो डिसीज़ कंडीशन में जो भी कोई अलग अलग मेडिसिन्स दिए जाते हैं, कोई इंजेक्शन आपको समझो कि दिया जाता है, तो वो मेडिसिन्स लास्ट में आपके ब्लड के अंदर ही मिक्सअप होती है और सर्कुलेट होती है वो medicine after dissolving that blood in systemic circulation for treatment of that particular disease. की जो भी कोई डिसीज़ हुई है, कोई इलनेस है, तो ऐसे कंडीशन में जो मेडिसिन्स का जो अच्छे से ट्रांसपोर्ट होना, सर्कुलेशन होना सभी ऑर्गन्स तक, या फिर जो भी आपको डिसीज़ कंडीशन है उसके ट्रीटमेंट के लिए सिस्टमिक सर्कुलेशन के अंदर ब्लड, सिस्टमिक सर्कुलेशन जो कहते हैं हम ब्लड का, वहाँ पे मेडिसिन का पहुँचना ज़रूरी है। और मेडिसिन जब सिस्टमिक सर्कुलेशन में पहुँचेगी तो ही अपनी फार्माकोलॉजिकल एक्शन देगा। तो during the disease condition and illness blood also transport and circulate medicine, के मेडिसिन को भी वो ट्रांसपोर्ट करके देता है, सर्कुलेट करके देता है, और जिसके कारण जो भी कोई डिसीज़ होती है उसके ट्रीटमेंट जो है वो पॉसिबल बनती है। छठा फंक्शन देखिए उसका, तो blood fluid that transport the oxygen and nutrients to the cell. तो ये तो हमें समझा कि ऑक्सीजन है, अलग अलग न्यूट्रिएंट्स है, वो सभी सेल और ऑर्गन ऑर्गन सिस्टम की तक पहुंचाता है। बट वो साथों साथ जो कार्बन डाइऑक्साइड होता है, कि जिसको हम सी ओ टू कहते हैं, कि जो अलग अलग ऑर्गन्स सेल वगैरह यूटिलाइज करने के बाद जो carbon dioxide other waste product को फिर से ब्लड के अंदर मिक्सअप कर देगी। जैसे कि यहाँ पे आपने समझा था कि लंग्स जो है वो ऑक्सीजनेटेड ब्लड आपके हार्ट के अंदर लाते हैं। हार्ट जो है वो ऑर्टा के थ्रू अलग अलग ऑर्गन्स की ओर जो ऑक्सीजन रिच ब्लड जो है वो पहुंचाता है। फिर वो ऑर्गन्स क्या करते हैं, वो ब्लड को यूज़ करते हैं और उसमें रहा ऑक्सीजन है, न्यूट्रिशन से वगैरह को अच्छे से एब्जॉर्ब करते हैं और उनके अंदर रहे जो कोई वेस्ट मटेरियल है, टॉक्सिक मटेरियल है या फिर जो कार्बन डाइऑक्साइड होता है वो उसके अंदर मिक्सअप करते हैं और वो कार्बन डाइऑक्साइड वाला ब्लड फिर से आपके हार्ट के अंदर आता है। तो हार्ट में से फिर से हमें पता है कि वो लंग्स में पहुंचेगा कि लंग्स जो है वो C O two N O two का एक्सचेंज करके फिर से ये ब्लड आपके हार्ट के अंदर वापस भेजता है। तो ये प्रोसेस में भी जो मेन फंक्शन है कि सबसे पहले ऑक्सीजन को कैरी करना, सभी न्यूट्रिएंट्स के साथ सभी सेल तक पहुंचाने का काम, और वही सेल से वापस carbon dioxide and waste material को लाने का काम भी ये ब्लड का ही है। फिर हम देखें तो technically blood is transport liquid, transport liquid pump by the heart, कि ये एक टाइप का ट्रांसपोर्ट लिक्विड है कि ये लिक्विड को पंप करने का काम कौन करता है, तो हार्ट करता है to all part of the body after which is return to the heart to repeat the same process. की जैसे हमने कार्डियक साइकिल सीखा था, ब्लड सर्कुलेशन का ये पूरा प्रोसेस समझा था, तो यही प्रोसेस कंटिन्यूसली जो चलती रहती है, रिपीट होती रहती है कार्डियक साइकिल के अंदर ब्लड सर्कुलेशन जो है, तो ये भी फंक्शन अचीव करवाता है ब्लड। फिर नेक्स्ट देखें तो जो ऑस्मेटिक प्रेशर है उसको मेंटेन करवाने का काम भी ब्लड ही करता है। उसके बाद रेगुलेटरी काम है कि जो फॉर्मेशन ऑफ हार्मोनॉइड्स वो भी ब्लड ही करता है। फिर प्रोटेक्शन का काम, तो एक हमें प्रोटेक्शन देता है अगेंस्ट द डिसीज़ की जो अलग अलग डिसीज़ होती है उसके सामने भी प्रोटेक्शन करवाने का काम जो है वो ये ब्लड ही करता है। और दूसरा हम देखें तो जो क्लोटिंग जो करवाता है वो ब्लड का, कि जिससे वो प्रिवेंट करवाता है एक्सेसिव ब्लड लॉस, तो ये एक प्रोटेक्शन का भी काम है हमारे ब्लड का। उसके बाद जो डिटॉक्सिफिकेशन की जो हम बात करते हैं कि removal of toxic element with the help of kidney and lungs, की किडनी जो हमें पता है कि ब्लड को अच्छे से फिल्टर करती है और उसमें रहे जो टॉक्सिक एलिमेंट्स है, टॉक्सिक जो सब्सटेंस होते हैं, वेस्ट मटेरियल है, वो यूरिन के थ्रू हमारी बॉडी में से बाहर निकल जाते हैं। तो यूरिन फॉर्मेशन का जो काम करती है किडनी, तो वो ब्लड को अच्छे से फिल्टर करके ही करवाती है। ऐसे ही जो आप लंग्स देखो तो लंग्स जो है वो कार्बन डाइऑक्साइड जो है वो हमारे बॉडी में से बाहर निकालते हैं एंड ऑक्सीजन जो हम ब्रीथिंग से लेते हैं वो ब्लड के अंदर मिक्सअप करवा के अलग अलग ऑर्गन्स और ऑर्गन सिस्टम की ओर भेजने का काम करते हैं। तो ये ऑक्सीजन CO2 का जो एक्सचेंज लंग्स करते हैं, वैसे ही टॉक्सिक मटेरियल बॉडी में से बाहर निकालने का काम किडनी करेगा, ब्लड को प्यूरिफाई करके उसको फिल्टर करके। तो डिटॉक्सिफिकेशन के में भी प्रोसेस में भी ये हेल्प करता है हमारा ब्लड। फिर लास्ट जो ट्वेल्थ नंबर का जो फंक्शन है वो सबसे इम्पोर्टेंट है, because thermoregulatory एक सबसे बड़ा फंक्शन है ब्लड का, कि जो हमारा बॉडी टेम्परेचर नॉर्मल रहता है, कि नॉर्मल बॉडी टेम्परेचर जो 37 डिग्री सेल्सियस जो हमारा मेंटेन रहता है, that is also due to the blood. कि ब्लड का जो एक इम्पोर्टेंट फंक्शन है कि वो अच्छे से हमारा ब्लड जो है वो इस तरह से सेटअप करता है कि तो टेम्परेचर हमारा मेंटेन रहता है, उसमें ये हेल्प करेगा। फिर जो पीएच का मेंटेनेंस है, वाटर बैलेंस की जो बात आती है, इलेक्ट्रोलाइट लेवल्स, तो ये सभी को अच्छे से बैलेंस करवाने का काम भी ब्लड का ही है। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट फंक्शन है। तो टोटल ये ट्वेल्व फंक्शन जो हमने यहाँ पे डिस्कस किए वो आप अच्छे से नोट डाउन कर सकते हैं। एग्जाम के अंदर भी यही पॉइंट्स आप अच्छे से पॉइंट वाइज जो है वो डिस्कस कर सकते हैं कि जब आपको डिटेल में ह्यूमन ब्लड के फंक्शंस जो है वो डिस्कस करना हो। फिर बात आती है ह्यूमन ब्लड के कंपोजिशन की, कि ह्यूमन ब्लड का कंपोजिशन किस तरह से तैयार होता है, ह्यूमन ब्लड किस तरह से बनता है, तो वो अब यहाँ पे हम समझते हैं। तो अब तक जो हमने जाना कि ब्लड जो है वो है एक स्पेशल फ्लूइड है। तो जब स्पेशल फ्लूइड होता है तो उसके कंपोजिशन भी काफ़ी स्पेशल ही होता है। तो it has more four main components, चार उसके मेन कंपोनेंट हैं। एक है प्लाज्मा, सेकंड है रेड ब्लड सेल, तीसरा component that is a white blood cell and fourth that is a platelets. तो ये चार कंपोनेंट को हम समझे तो एक जो फ्लूइड पोर्शन है दैट इज़ ए प्लाज्मा, कि जो ब्लड के अंदर रहा जो फ्लूइड पोर्शन है उसको हम कहते हैं प्लाज्मा, और उसका कंपोजिशन है अराउंड 55%। तो 55% जो है वो प्लाज्मा है हमारे ब्लड के अंदर की जो फ्लूइड पोर्शन जो हम कहते हैं। और ये यहाँ पे आप देखो तो जो येलो कलर का ये जो पोर्शन ऊपर दिखाया गया है कि समझो कि आप ब्लड को अच्छे से सेपरेट कर दे तो 55% जितना आपको कंपोजिशन जो मिलेगा दैट इज़ ए प्लाज्मा. फिर 1% जितने आपके होते हैं white blood cell and platelets and 44% जितना होता है रेड ब्लड सेल। तो ये दोनों का हम कॉम्बिनेशन करें तो आपको मिलेगा 45% जितने ब्लड सेल्स। तो देखो 55% प्लाज्मा हो गया, और 44 और 1 मतलब कि 45 परसेंट जितने हैं ब्लड सेल की जो सेल्स है यहाँ पे कितने हैं तो 45 परसेंट और प्लाज्मा की जो फ्लूइड कंपोनेंट है that is a 55 percent. तो it is made up of around 55 percent of plasma and 45 percent of blood cells element की जो टोटल एलिमेंट्स हम कैलकुलेट करें तो 45 परसेंट जितने blood cells होंगे हमारे ब्लड के अंदर और 55 परसेंट जितना है प्लाज्मा। तो कंपोजिशन को जब आप सेपरेट करते हैं कि यहाँ पे आपके टेस्ट ट्यूब के अंदर पूरा ब्लड है कि यहाँ पे अभी सेंट्रीफ्यूगेशन नहीं किया, जो नॉर्मल आपकी वेन या आर्टरीज में से जो ब्लड सेपरेट करते हैं वो आपका यहाँ पे ब्लड है। तो ये ब्लड को अब क्या किया जाता है, सेंट्रीफ्यूज किया जाता है बाय यूजिंग द सेंट्रीफ्यूज. तो अच्छे से सेंट्रीफ्यूगेशन करने के, के बाद आपको इसके तीन कंपोनेंट्स देखने को मिलेंगे और तीन लेयर सेपरेट होंगे। तो एक लेयर है वो है टॉप लेयर। यहाँ पे देखो जो येलो कलर का सबसे ऊपर जो लेयर मिल रहा है वो हम कहेंगे कि टॉप लेयर है। और टॉप लेयर के अंदर आप देखो तो प्लाज्मा है और उसका कंपोजिशन लिखा है कि 55 percent of a total blood. Total blood का आपको 55 परसेंट जितना प्लाज्मा मिला सबसे ऊपर के लेयर में। तो हमेशा जब आप एग्जाम में भी डायग्राम्स वगैरह ड्रॉ करो तो ये ध्यान रखो कि सबसे ऊपर प्लाज्मा दिखाए और ये बनाता है टॉप लेयर। फिर उसके नीचे ये देखो बॉटम लेयर है। तो ये जो बॉटम लेयर जो तैयार होता है वो रहता है blood cells और उसमें भी आरबीसी। तो यहाँ पे देखो bottom layer containing red blood cell are extracted के टॉप लेवल से आपको मिला प्लाज्मा, बॉटम लेवल से आपको मिलता है रेड ब्लड सेल। अब बात आती है जो सेंटर में एक लेवल है कि जिसको बफी कोट कहा जाता है। यहाँ पे लिखा है buffy coat, that is a centre layer, और the layer between the red blood cell and plasma contains the platelets and white blood cell की जो बफी कोट है उसके अंदर क्या है, तो यहाँ पे भी लिखा है कि बफी कोट की ये जो यहाँ पे सेंटर में है उसमें आप देख सकते हैं कि ल्यूकोसाइट्स है एंड प्लेटलेट्स है। ल्यूकोसाइट मतलब कि आपके वाइट ब्लड सेल एंड जो प्लेटलेट्स यहाँ पे प्रेजेंट होते हैं। तो इस तरह से आप तीनों लेयर्स को अच्छे से सेपरेट करके ऊपर का लेयर अच्छे से निकाल लोगे तो आपको प्लाज्मा मिलेगा। फिर आप बफी कोट्स को रिमूव करेंगे तो उसके अंदर आप स्टडी कर पाएंगे प्लेटलेट्स एंड ल्यूकोसाइट की। और सबसे नीचे जो ये रेड कलर का जो आपको पोर्शन मिलता है that is a erythrocytes की, जिसको हम कहते हैं रेड ब्लड सेल।
तो अब समझिए ब्लड प्लाज्मा को। तो blood plasma is a yellowish liquid component of blood that hold the blood cells of whole blood in a suspension. कि जैसे फार्मास्यूटिक्स के अंदर आप समझते हैं और सीखते हैं सस्पेंशन को, तो सस्पेंशन क्या होता है कि सस्पेंशन के अंदर दो चीज़ होती है, एक तो कोई सॉलिड कंपोनेंट्स होते हैं और दूसरा रहता है फ्लूइड। तो हमारा ब्लड को भी समझो कि हम सस्पेंशन कंसिडर करें तो जो सेल्स वगैरह का जो पोर्शन है उसको आप समझ लो कि that are a solid portion, but जो फ्लूइड पोर्शन बनता है that is due to the plasma. की यहाँ पे जो हमने येलोविश फ्लूइड जो आपने देखा यहाँ पे कि ये पूरा येलोविश ये पोर्शन है, यहाँ पे जो पोर्शन तैयार हुआ है, तो ये सभी येलोविश पोर्शंस जो है वो तैयार करते हैं ब्लड प्लाज्मा को। और ये ब्लड प्लाज्मा एक मीडियम बनता है, ये आरबीसी है, डब्ल्यूबीसी है या फिर प्लेटलेट्स को अपने अंदर अच्छे से होल्ड करके रखने के लिए, और फिर जो तैयार होता है हमारा ब्लड का पूरा सस्पेंशन फॉर्म। तो it is the liquid part of the blood that carries the cells and protein throughout the body. तो उसके साथ आरबीसी, डब्ल्यूबीसी एंड प्लेटलेट्स तो मिक्सअप होते ही है और उनको भी अच्छे से कैरी करता है। और साथों साथ ये खास याद रखना है कि प्लाज्मा के अंदर प्रोटीन होता है। अब आपने बहुत बार ऐसा सुना होगा कि प्लाज्मा जो है वो अलग-अलग डिसीज डिसऑर्डर्स के ट्रीटमेंट में यूज़ होता है। तो plasma is commonly give to trauma, जैसे कि ट्रॉमा की कंडीशन है, बर्निंग की कंडीशन है, शॉक के पेशेंट से, as well as people with severe liver disease और multiple clotting factor related deficiencies, तो उनको ये प्लाज्मास जो है वो दिए जाते हैं उनके ट्रीटमेंट के अंदर। तो ये भी एक इम्पोर्टेंट पॉइंट है आपके लिए रिगार्डिंग ब्लड प्लाज्मा। फिर बात करें तो ब्लड प्लाज्मा का COMPOSITION, कि जैसे हमने ब्लड का COMPOSITION समझा उस तरह से प्लाज्मा का भी डिटेल COMPOSITION समझना जरूरी है। तो प्लाज्मा में पता है कि टोटल ब्लड का 55% प्लाज्मा है, तो it make up around the 55% of the body's total blood volume, but उसके अंदर भी हम देखें तो 90% जितना वाटर है। कि अगर हम प्लाज्मा को कंसिडर करें कि प्लाज्मा समझे कि आप 100 एम एल लेते हैं तो 100 एम एल प्लाज्मा के अंदर आपको 90 एम एल जितना वाटर मिलेगा और बाकी का जो 10% के अंदर आपको प्रोटीन्स मिलेंगे, जैसे कि एल्बुमिन प्रोटीन होगा, उसके अंदर इम्यूनोग्लोबुलिन्स होंगे, फाइब्रिनोजन होगा, फिर उसके अंदर इलेक्ट्रोलाइट्स है, metabolic nutrients, metabolic waste product and hormones वगैरह 10% के अंदर आपको देखने को मिलेंगे प्लाज्मा के अंदर।
तो blood serum is blood plasma without a clotting factor. तो ये भी एक आपको पॉइंट याद रखना है कि कई बार ब्लड सीरम भी कलेक्ट किया जाता है। तो blood serum is a blood plasma without clotting factor, कि अगर आप क्लोटिंग फैक्टर्स को ब्लड प्लाज्मा में से रिमूव करवा देते हैं तो जो आपको एक क्लियर लिक्विड मिलता है that is a blood serum. So it helps to boost the patient's blood volume which can prevent the shock and helps with blood clotting. Even जो ब्लड प्लाज्मा है उसका हम यूज़ देखें तो ब्लड वॉल्यूम को एनहांस करने पे भी ब्लड प्लाज्मा जो है वो यूज़ किए जाते हैं। एज वेल एज जो हमने देखा कि अलग अलग डिसीज़ के अंदर भी ब्लड प्लाज्मा जो है वो पेशेंट्स को दिए जाते हैं। तो ये था blood composition के अंदर प्लाज्मा। अब बात आती है सेल्स की, कि जो अराउंड फोर्टी फाइव परसेंट है तो उसके अंदर भी वन टू टू परसेंट जो है वो W B C and platelets रहेंगे और सबसे मैक्सिमम पोर्शन कवर करता है 98 से 99 परसेंट जितने इरिथ्रोसाइट्स। तो blood cells देखो तो ब्लड सेल तीन टाइप के हैं, वो आपने समझ लिया कि एक जो इंपॉर्टेंट ब्लड सेल है that is a red blood cell, कि जो रेड कलर के हैं उनको इरिथ्रोसाइट्स भी हम कहते हैं और उनका जो काम है ऑक्सीजन एंड सी ओ टू के एक्सचेंज में हेल्प करते हैं। फिर दूसरे important cell that is a white blood cell, कि जिनको हम ल्यूकोसाइट्स कहते हैं और ल्यूकोसाइट टोटल पांच प्रकार के, एक है न्यूट्रोफिल है, इओसिनोफिल है, बेजोफिल कहे जाते हैं, लिम्फोसाइट कहे जाते हैं एंड मोनोसाइट, और वो फाइट करते हैं against the infection in various disease. मतलब कि डब्ल्यूबीसी जो है वो हमें इम्यूनिटी प्रोवाइड कर रहे हैं अलग अलग डिसीज़ के सामने, रोग प्रतिकारक शक्ति प्रोवाइड करने का काम करते हैं ये डब्ल्यूबीसी। और तीसरे है ये हमारे प्लेटलेट्स, कि जिसको थ्रोम्बोसाइट्स भी कहा जाता है, और थ्रोम्बोसाइट्स का काम है ब्लड क्लोटिंग के अंदर हेल्प करना, because उनके पास ब्लड क्लोटिंग फैक्टर्स है और वो ब्लड क्लोटिंग फैक्टर्स जो विटामिन के की मदद से सिंथेसाइज होते हैं वो आगे जाके हेल्प करते हैं ब्लड क्लोटिंग के अंदर। तो blood cells के लिए यहाँ पे कुछ अलग अलग वर्ड्स है, जैसे कि उनको हीमोसाइट भी कहा जाता है, फिर हिमेटोसाइट भी उनको कहते हैं एंड हिमेटोपोइटिक सेल भी उनका ही नाम है, and found mainly in a blood and they are around 45% RBC, WBC and platelets. तो blood cells जो है उनका नॉर्मल वैल्यू अब आपको अच्छे से समझना जरूरी है कि कितनी नॉर्मल वैल्यू में ये कंपोनेंट्स आपके ब्लड के अंदर प्रेजेंट होते हैं।
तो जब भी आप blood cells के रिलेटेड स्टडी करें तो उस वक्त सबसे इम्पोर्टेंट जो पॉइंट को डिस्कस करना होता है वो उनके नॉर्मल वैल्यू भी है। तो नॉर्मल वैल्यूज़ भी आपको ज़रूर से पता होना चाहिए, एज वेल एज जब आप थियरी लिखते हैं तब भी आपको ये पता होना चाहिए, एमसीक्यूज़ में भी इंपॉर्टेंट है, वाइवा बेस्ड एग्जाम्स में भी इंपॉर्टेंट है। तो सबसे पहले जानें कि वाइट ब्लड सेल की नॉर्मल वैल्यू कितनी होती है हमारे ब्लड के अंदर। It is around four thousand to thirteen thousand cell पर माइक्रोलीटर। तो कितने सेल्स है पर माइक्रोलीटर, तो वो है चार हज़ार से लेकर तेरह हज़ार जितने सेल। मतलब कि जब किसी पर्सन का आप सैंपल कलेक्ट करते हैं, ब्लड सैंपल, और उसके अंदर समझो कि आप एक माइक्रोलीटर के अंदर सेल काउंट करो तो वो आपको आंसर मिलेगा चार हज़ार से लेकर तेरह हज़ार सेल। तो ये होती है normal value about the white blood cell की, जिसको हम लिम्फोसाइट्स भी कहते हैं। फिर जो बात आती है रेड ब्लड सेल की, जिसको इरिथ्रोसाइट्स कहते हैं। तो इरिथ्रोसाइट्स की जो नॉर्मल वैल्यू है मेन के अंदर, तो मेंस के अंदर रहता है कि मतलब कि टोटल मेल के अंदर रहेगा 4.5 मिलियन से लेकर 5.9 मिलियन सेल पर माइक्रोलीटर। यहाँ पे भी हमने यूनिट जो है वो सेम ही रखा है। फिर वुमेन्स के अंदर जो हम देखें तो वो वैल्यू रहती है 4.1 से लेकर 5.1 मिलियन सेल पर माइक्रोलीटर। हीमोग्लोबिन भी इम्पोर्टेंट है कि हीमोग्लोबिन जो होता है वो 14 से लेकर 17.5 ग्राम पर डेसीलीटर रहता है मेल के अंदर, और फीमेल्स मतलब या फिर वुमेन्स के अंदर देखें तो हीमोग्लोबिन का जो वैल्यू रहती है 12.3 से लेकर 15.3 ग्राम पर डेसीलीटर। और चौथा है प्लेटलेट्स, कि प्लेटलेट्स की वैल्यू कितनी रहती है, तो प्लेटलेट्स रहते हैं एक लाख पचास हज़ार से लेकर चार लाख पचास हज़ार प्लेटलेट्स पर माइक्रोलीटर के। पर माइक्रोलीटर के अंदर प्लेटलेट्स की जो वैल्यू होती है एक लाख पचास हज़ार से लेकर चार लाख पचास हज़ार जितनी। प्लेटलेट्स की जिसको हम कहते रहे थ्रोम्बोसाइट्स, तो ये तीन नॉर्मल, ये तीनों की नॉर्मल वैल्यू साथ ही साथ हीमोग्लोबिन की भी नॉर्मल वैल्यू आपको पता होनी चाहिए। फिर समझते हैं रेड ब्लड सेल। तो रेड ब्लड सेल टोटल 98 से लेकर 99% जितने होते हैं टोटल ब्लड के अंदर। And haemoglobin is the protein inside the red blood cell. RBCs के अंदर होता है ये हीमोग्लोबिन। तो हीमोग्लोबिन के जो मॉलिक्यूल्स होते हैं वो ऑक्सीजन के जो ये मॉलिक्यूल होते हैं उनको कैरी करते हैं, और ये पूरा जो कंपोजिशन ये होता है हमारे रेड blood cells के अंदर। तो हीमोग्लोबिन की जो रेड कलर का पिगमेंट होता है कि जो आपके रेड ब्लड सेल को जो है वो रेड कलर देता है, and red blood cell also remove the carbon dioxide from your body bringing it to the lungs for you to exhale. कि जब हम ब्रेथ आउट करते तो उस वक्त जो कार्बन डाइऑक्साइड भी हमारी बॉडी में से एक्सपेल आउट होता है तो वो भी रेड ब्लड सेल के कारण ही पॉसिबल है। तो red blood cells are made up of made in bone marrow कि बोन मैरो के अंदर रेड ब्लड सेल तैयार होते हैं एंड उनकी जो हम टोटल लाइफ देखें तो 120 डेज़ जितनी लाइफ होती है किसी भी रेड ब्लड सेल के, और उसके बाद वो जो है वो डेथ हो जाती है उनकी, मतलब कि वो डिस्ट्रॉय हो जाती है और फिर से नए आरबीसी फिर से बोन मैरो के अंदर फॉर्म होते हैं। तो ये था रेड ब्लड सेल का डिटेल इंट्रोडक्शन। फिर डब्ल्यूबीसी हम देखें तो डब्ल्यूबीसी कितने होते हैं तो अराउंड वन से टू टू परसेंट जितने डब्ल्यूबीसी होते हैं हमारे ब्लड के अंदर, और उनको हम ल्यूकोसाइट्स भी कहते हैं, लिम्फोसाइट्स भी कह सकते हैं, बिकॉज अलग अलग ये लिम्फोसाइट्स आप देखो, neutrophils, basophils, eosinophil and monocyte जैसे अलग अलग वाइट blood cells हमारे ब्लड के अंदर प्रेजेंट होते हैं। तो ये सेल क्या करते हैं, they are the cell of immune system, कि जो हमारे इम्यून सिस्टम है कि जो हमें रोग प्रतिकारक शक्ति देते हैं, तो उनका ये एक पार्ट है। और W B C are involve in a protecting the body against the both infectious disease and foreign invaders. जैसे कि हमारे बॉडी के अंदर कोई बैक्टीरिया एंटर होते हैं, वायरसेस वगैरह एंटर होते हैं, तो उनको किल करने का काम करते हैं हमारे वाइट ब्लड सेल के अंदर रहे ये अलग अलग ये इम्यून सेल्स। साथों साथ जो अलग अलग समझो कि कोई आपको इन्फेक्शन होता है, कोई डिसीज़ वगैरह होती है, उसमें भी ये हमें प्रॉपर इम्यूनिटी प्रोवाइड करते हैं। And all white blood cell are produce and derive from multipotent cell. ये खास समझिए कि मल्टीपोटेंट सेल में से ये तैयार होते हैं, और ये मल्टीपोटेंट सेल मतलब कि बोन मेरो में ही रहे ये हीमेटोपोइटिक स्टेम सेल्स की जो आप स्टेम सेल्स नाम आपने जो सुना होगा, तो स्टेम सेल्स जो है वो प्रोड्यूस करते हैं वाइट ब्लड सेल। फिर इंपॉर्टेंट कंपोनेंट तीसरा दैट इज ए प्लेटलेट्स. तो सबसे पहले तो उनका वैल्यू तो कितने होते हैं, तो टोटल जो ब्लड सेल है उनके वन टू टू परसेंट जितने ही रहते हैं ये प्लेटलेट्स। और प्लेटलेट्स के आप डिटेल में स्टडी करो तो प्लेटलेट्स इंपॉर्टेंट है ब्लड क्लोटिंग के लिए, कि one of the important blood clotting cell help in a blood clotting. और उसके भी हम डिटेल स्टडी करें तो ये जो प्लेटलेट सेल जो आप यहाँ पे देख सकते हैं, तो उसके अंदर भी ये माइटोकॉन्ड्रिया जो आप यहाँ पे देख सकते हैं, ये वाले माइटोकॉन्ड्रिया से, फिर उसके अंदर डेंस ग्रेन्यूल आपको देखने को मिलेंगे, अल्फा ग्रेन्यूल्स उनके अंदर आपको देखने को मिलेंगे, फिर ये उसके अंदर ग्लाइकोजन प्रेजेंट होता है, कोट है उसके आसपास एक प्रोटेक्टिव, सरफेस कनेक्टिव ट्यूब्यूल्स भी है उसके पास, डेंस ट्यूब्यूल्स है एंड माइक्रो ट्यूब्यूल्स उसके अंदर प्रेजेंट है। तो जब हमारे कोई ब्लड वेसल्स ब्रेक होती है इंजरी के कारण, वो डैमेज होती है और उसमें से जो ब्लड बाहर निकलना स्टार्ट होता है तो उस वक्त ये जो प्लेटलेट्स है वो ब्लड क्लोटिंग के अंदर हेल्प करते हैं। जैसे आपने डिटेल ब्लड क्लोटिंग मैकेनिज्म वाला जो लेक्चर देखा होगा तो उसमें हमने आपको डिटेल में समझाया कि किस तरह से ब्लड क्लोटिंग की प्रोसेस में ये प्लेटलेट्स जो है वो हमें हेल्प करते हैं, बिकॉज उनके पास जो ब्लड क्लोटिंग फैक्टर्स होते हैं, अलग-अलग जो कंपोजिशन होता है, उसके पास जो प्रोटीन है फाइब्रिन कि जो भी आगे जाके हेल्प करता है ब्लड क्लोटिंग फॉर्मेशन में। तो ये थे प्लेटलेट्स। फिर जब आप स्टडी करते हो ब्लड के बारे में तो ह्यूमन ब्लड ग्रुप के बारे में समझो कि आप डिस्कस ना करो तो ये टॉपिक जो है वो अधूरा रह जाता है। तो ज़रूरी है ब्लड ग्रुप के बारे में भी किसी को समझाना कि टोटल चार टाइप के ब्लड ग्रुप होते हैं। एबीओ सिस्टम जो हम देखें तो ब्लड ग्रुप ए बनेगा, B, A B and O. तो इस तरह से टोटल चार मेन ब्लड ग्रुप हम कह सकते हैं। बट ये जो ब्लड ग्रुप है वो डिसाइड होता है from the genes you inherited from your parents, कि आपके जो पेरेंट्स से, आपके माता पिता से जो आपको विरासत में जो जीन्स मिलते हैं, ये जीन्स डिसाइड करते हैं आपका ब्लड ग्रुप। और आगे ये ब्लड ग्रुप और दो चार पार्ट में डिवाइड होता है, पॉजिटिव एंड नेगेटिव, जिसके कारण टोटल आठ टाइप के ब्लड ग्रुप तैयार होंगे विथ आर एच फैक्टर। तो जैसे ब्लड ग्रुप के भी हमने एक डिटेल VIDEO LECTURE था ही, जिसके अंदर आपने देखा होगा कि ब्लड ग्रुप ए पॉजिटिव, फिर A negative, B positive and B negative, A B positive, A B negative and O positive and O negative. तो इस तरह से टोटल आठ ब्लड ग्रुप जो है वो आपके तैयार होते। तो ये था ह्यूमन ब्लड ग्रुप का इन्फॉर्मेशन। तो इतना आपको डिटेल में हमने आज स्टडी करवाया कि जैसे ब्लड ग्रुप के बारे में यहाँ पे स्मॉट, सॉल्व शॉर्ट में इंट्रोडक्शन देखा, इसका डिटेल VIDEO LECTURE भी अवेलेबल है, एज वेल एज तीनों blood cells के बारे में समझा हमने, RBC, WBC and also about the platelets and blood plasma के बारे में भी हमने आपको डिटेल इंट्रोडक्शंस दिया। फिर ब्लड के फंक्शंस के बारे में सीखा, कंपोजिशंस के बारे में, और उसकी जो वैल्यूज़ आपको खास याद रखनी है कि उसकी विस्कोसिटी कितनी होती है, उसकी पीएच कितनी होती है, blood cells की नॉर्मल वैल्यू कितनी होती है, उसके अंदर कितना कोलेस्ट्रॉल होता है, टोटल ब्लड वॉल्यूम कितना है। तो ये सभी आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट रहेंगे कि जो हमने ये VIDEO LECTURE के अंदर डिटेल में डिस्कस किया। तो सब्जेक्ट वाइज जो लेक्चर नोट्स होते हैं वो आप PHARMAROCKS के ऐप ऊपर एक्सेस कर पाओगे। Thank you for watching. Join कर सकते हैं व्हाट्सएप ग्रुप को, एक्सेस कर सकते हैं study material, test series and VIDEO LECTURE on PHARMAROCKS. So good luck and all the best.